क्वार्टर वन में अच्छे रिजल्ट लाने के बाद पिछले अगर आप देखें एक महीने में स्टॉक ने बहुत ही शानदार रिटर्न दिए हैं और यदि आप पिछले तीन महीने के अंदर ही देखेंगे स्टॉक ने मोर देन थर्टी परसेंट का एक अनप्रेसिडेंटेड रिटर्न दिया है। लेकिन अब थोड़ा सा आप कह सकते हैं प्रेशर में दिख रहा है ये स्टॉक, गिरावट स्टॉक में देखने को मिल रही थी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। और इस स्टॉक में दोस्तों आने वाले समय कुछ चीज़ें कंसर्निंग दिखाई दे रही हैं। भारत सरकार ने अभी अभी कोई डिसीजन लिया है दोस्तों एविएशन फ्यूल को लेकर के, वो भी आपसे चर्चा करूंगा। कुछ जो ट्रैफिक डेटा के नंबर्स आए हैं वो कह सकते हैं हम थोड़े निराशाजनक हैं और आप कह सकते हैं कि जो टिकट के प्राइसेस हैं वो इतने ज़्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं, इतने ज़्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं कि एक समय में जो आप कह लीजिए जो एयर टिकट्स है ये नॉर्मल इंसान के आप कह सकते हैं कि बस में दिखते हुए दिखाई दे रहा था, अब वो वापस से एक लग्जरी होता हुआ दिखाई दे रहा है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amitabh Mishra और आज बात करने वाला हूं मैं InterglobeAviation की। देखिए, सबसे पहले यदि अगर आप किसी Aviation Stock में निवेश करना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से InterglobeAviation या आप इंडिगो भी कह सकते हैं, ये स्टॉक एक काफ़ी अच्छा और लॉन्ग टर्म के लिए सबसे सूटेबल बेट मुझे लगता है दोस्तों। कंपनी ने जब इस पर क्वार्टर वन के नतीजे दिए, बाजार के एस्टिमेट से ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आए। इन्होंने जो अपना घाटा है ये ड्रास्टिकली कम करके एक हज़ार चौंसठ करोड़ में रखा। सेल्स के नंबर्स भी काफ़ी अच्छे आए, क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे एक अच्छा खासा जंप, दुगने से भी ज़्यादा जंप आपको देखने को मिला। माफ़ कीजिएगा, दुगने से ज़्यादा नहीं था, लगभग आठ हज़ार करोड़ था इनका मार्च क्वार्टर में और जून क्वार्टर में लगभग बारह हज़ार आठ सौ पचपन करोड़ की इन्होंने सेल्स की थी। लेकिन अब, अब आप कह सकते हैं जब स्टॉक भी एक बहुत शानदार रिटर्न दे चुका है, इसके सामने बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो नेगेटिव दिखाई दे रही हैं। सबसे पहले जो अभी एयर डेटा के नंबर्स आए हैं दोस्तों, उसमें आपको पता चलेगा कि जो एयर ट्रैफिक है वो आप कह सकते हैं एयर पैसेंजर ट्रैफिक है वो सात प्रतिशत कम हो गया है जून क्वार्टर से, ठीक है, जून से। और आप देखिए ये जो गिरावट है इसके पीछे के बहुत सारे रीज़न हैं। सबसे पहला रीज़न तो ये दोस्तों कि ये जो समय रहता है ना, जून के बाद जो जुलाई का समय होता है, ये उतना ज़्यादा इसमें एक्चुअली, अ, जो आप कह सकते हैं जो हॉलीडे ट्रैवल, ट्रैवल है ये सब उस समय नहीं होते हैं। जून तक आखिरी में आपको देखने मिलेंगे कि जो आप कह सकते हैं छुट्टियां मनाने के लिए ट्रैवलिंग होती है वो लगभग जून तक खत्म हो जाती है। इस समय मोर और लेस जो ज़रूरी लोग हैं या कह लीजिए बिजनेस क्लास है वो ज़्यादा ट्रैवल करते हैं, इसलिए सात प्रतिशत की जो एक गिरावट है मुझे उतनी ज़्यादा कंसर्निंग नहीं लगती। मुझे जो पर्सनली कंसर्निंग लग रहा है दोस्तों वो एयर टिकट्स की लगातार बढ़ोतरी है। मैं आपको बता दूं जो one of the most busiest route रहता है, आप देख लें चाहे वो मुंबई दिल्ली हो, क्योंकि ये one of the busiest area है और यहाँ से काफ़ी अच्छी आप कह सकते हैं एक एयर ट्रैफिक रहती है यहाँ पे। यहाँ की जो प्राइसिंग है, टिकट प्राइसिंग है, ये आप कह सकते हैं कि लगभग ऑलमोस्ट बहुत ज़्यादा महँगी हो चुकी हैं दोस्तों, ठीक है। और आप कह सकते हैं कि ये जो टिकट की जो आप कह सकते हैं कि जो, जो बढ़ोतरी टिकट में, टिकट के प्राइसेस में, वो ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट हो चुके हैं। और ऐसे में मैं हमेशा एक चीज़ कह रहा था, जो मैंने पहले कही थी बात, कि जो एक समय में आप कह सकते थे कि जो एयर ट्रैफिक है या कह सकते एयर टिकट है या प्लेन में बैठना आम नागरिक को लग्जरी नहीं लग रही थी कि जो टिकट के प्राइजेस हैं वो काफ़ी हद तक नीचे आ गए थे, वो अब एक लग्जरी होती दिखाई दे रही है। लोग अब ट्रेन को ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं दोस्तों as a source of travel, किस चीज़ के बजाय, बजाय एयर ट्रैवल के, ठीक है, क्योंकि इतनी एक्सपेंसिव चीज़ें हो गई हैं। और इससे चीज़ें ये हैं दोस्तों कि ये चीज़ आने वाले समय में शॉर्ट टर्म में कम होती हुई दिखाई नहीं दे रही है। जिस तरह से आप कह सकते हैं एविएशन फ्यूल लगातार महँगा होता चला जा रहा है, जो कंपनी है उनके पास और कोई चारा दिख नहीं रहा है सिवाय एयर आप कह सकते हैं जो टिकट के प्राइस है उसको बढ़ाने के। कंपनी के पास आप कह सकते हैं ट्रिगर ये हो सकता है short term to medium term, medium term कह सकते हैं कि फेस्टिव सीजन वापस आने वाला है। ऐसे में लोग वापस से जो घूमना क्या घूमने के जो प्लान्स हैं, जो ट्रैवल के प्लान्स हैं, वो बहुत ज़्यादा होते हैं और लोग इधर से उधर बहुत ज़्यादा मूव करते हैं। तो एयर ट्रैफिक में जो सात प्रतिशत की गिरावट है ये पॉजिटिव होती हुई दिखाई देगी। लेकिन स्टॉक बहुत ज़्यादा भाग चुका है दोस्तों, मुझे ये लग रहा है। तो एनालिस्टों के अनुसार ये जो आप कह सकते हैं जो ये तेज़ी है इसके कारण Profit-Booking बहुत आ सकती है इस स्टॉक में। तो स्टॉक जो इतना ज़्यादा चल चुका है इस न्यूज़ को बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं नेगेटिव रूप में पचाएगा। और अभी अभी एक न्यूज़ आ रही दोस्तों, आ, सरकार की तरफ से आई है कि सरकार ने जो आ, आप कह सकते हैं विंडफॉल टैक्स है वो अब एविएशन में भी एक्सपोर्ट में बढ़ा दिया है, एविएशन फ्यूल में, ठीक है। तो इसका भी मुझे लगता है थोड़ा नेगेटिव असर पड़ेगा। और InterglobeAviation जब स्टॉक बहुत ज़्यादा भाग चुका है और लोगों को आप कह सकते हैं ये भी समझ में आ रहा है कि भाई साहब स्टॉक भाग चुका है, Profit-Booking भी आएगी, और लेकिन कईयों का ये मानना है कि आने वाले समय में ट्रैवल की जो टिकट्स के जो प्राइस है वो कम होते दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि जो क्रूड ऑयल है वो नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो मैं आपको बता दूँ, सिटी ग्रुप ने वापस से एक आप कह सकते हैं एक रिपोर्ट निकाली है जिसमें उन्होंने कहा है कि क्रूड ऑयल जो अभी नीचे आ गया है वापस से नब्बे डॉलर के आसपास ट्रेड कर रहा है, ये वापस से 125 डॉलर प्रति बैरल जा सकता है मिड 2023 में, क्योंकि लोग वो एस्टिमेट ही नहीं लगा पा रहे हैं कि सप्लाई चेन इश्यूज ने कितना ज़्यादा तमाशा मचाया है। ठीक है, तमाशा मचाया उन्होंने लिखा, ये मैं खुद से पर्सनली लिख रहा हूँ, बता रहा हूँ आपको, बट जो उसकी आत्मा है उस आर्टिकल की वो मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो InterglobeAviation ही आप कह सकते हैं इसमें बात करना मुझे इसलिए ज़रूरी था कि एक अच्छी रैली के बाद एक Profit-Booking मुझे आती हुई दिखाई दे सकती है। अब ये मुझे लग रहा है। लेकिन InterglobeAviation स्टॉक थोड़ा सा मुझे एक्सपेंसिव लगता है दोस्तों, ठीक है। शॉर्ट टू मीडियम थोड़ी सी आपके लीजिए आपको थोड़ा दबाव में स्टॉक देखने को मिल सकता है। टिकट के प्राइसेस इतने ज़्यादा एक्सपेंसिव हो चले हैं कि और भी कुछ भी बढ़ोतरी करना आप कह सकते हैं वॉल्यूम्स में आपको एक बड़ी गिरावट दिखाएगा दोस्तों, ठीक है। और वहां से कंपनी के लिए जो प्रॉब्लम है वो और ज़्यादा शुरू होती चली जाएगी। बट सेड that, मैं ये भी कहना चाहूँगा कि लॉन्ग टर्म के लिए मैं अगर किसी एयर आप कह सकते हैं किसी Aviation Stock में निवेश करना है तो मैं सिर्फ और सिर्फ चुनूंगा तो वो है InterglobeAviation या आप कह सकते हैं कि, अ, इंडिगो को। डिस्क्लोजर के रूप में मेरी कोई भी पर्सनल होल्डिंग स्टॉक में नहीं है और ना ही मेरी इसमें निवेश करने की अभी कोई भी इच्छा है, ठीक है। और आपको भी मैं ये कहूँगा कि कोई भी निवेश करे, खास करके ऐसे स्टॉक्स दोस्तों, ये थोड़े रिस्की रहते हैं, बहुत सोच समझ के बहुत इत्मीनान से प्लीज़ इस स्टॉक में निवेश करें यदि आप करना चाहते हैं तो। और यदि आपको मेरी एनालिसिस पसंद आई हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यहाँ तक जुड़े रहे इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।